अगर आपके भी घर में चावल बच जाते हैं तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे अगर आपने बना दिया तो बच्चे से लेकर बड़े तक सब मांग मांग कर खाएँगे और आपकी टेंशन हो जाएगी दूर। आप जानबूझकर भी चावल बचाना शुरू कर देंगे और सब डिमांड करना शुरू कर देंगे। तो फिर चलिए जल्दी से इस रेसिपी को बना लेते हैं, जो कि बहुत ही झटपट बनकर रेडी भी हो जाती है और ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी मज़ेदार लगती है। आपका हमारे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले फ्लेम पर रखेंगे एक पैन। पैन में डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। आप जिस ऑयल का यूज़ करते हैं अपने घर में, उसी ऑयल में बनाइए। एक चम्मच खड़ा जीरा डाल देंगे। इसके बाद दो तीन हरी मिर्च इस तरह से लंबे लंबे स्ट्रिप्स में काट कर डाल देंगे। बस इसे हल्का सा आप तेल में इस तरह से भून लीजिए। इसके बाद एक चम्मच डालेंगे लहसुन और अदरक को हल्का सा क्रश करके। आप चाहें तो इसे बारीक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। इस तरह से इसे मिला लेंगे ऑयल में। उसके बाद हम इसमें छोटे छोटे पीसेस कटे हुए मशरूम डालेंगे। एक छोटी बोल हमने मशरूम ली है। अगर किसी को भी मशरूम से एलर्जी है या फिर उन्हें अच्छे नहीं लगते हैं तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन मशरूम डालिएगा तो बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार लगते हैं ये। बस मशरूम को हाई फ्लेम पर ही हमें भूनना है, क्योंकि मशरूम तेल में डालने के बाद जब आप इसे लो फ्लेम कर देंगे तो ये अपना पानी छोड़ना स्टार्ट कर देता है। तो आपको ये सारे प्रोसेस हाई फ्लेम पे करने हैं। अब हमने कुछ कटी हुई वेजिटेबल्स ली है, जैसे शिमला मिर्च, प्याज, गाजर, मटर और गोभी। इसे हमने छोटे छोटे पीसेस में इस तरह से काट लिए हैं। आपकी जो फेवरेट सब्जी हो आप उसमें ले सकते हैं। आप चाहें तो इसकी जगह पे पत्ता गोभी ले सकते हैं, कॉर्न ले सकते हैं, बेबी कॉर्न ले सकते हैं, बीन्स ले सकते हैं। आजकल तो विंटर में बहुत ही अच्छे अच्छे वेजिटेबल्स सब मिलते हैं, जो कि बहुत ही हमारे सेहत के लिए अच्छे होते हैं। तो इस बहाने हम इतने सारे वेजिटेबल्स भी खा लेते हैं, इसलिए ये रेसिपी थोड़ी हेल्दी भी है। तो बस सारे वेजिटेबल्स को डालने के बाद इसे हम एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पर ही इस तरह से सौटे करेंगे। आप इसे लो फ्लेम पर नहीं कीजिएगा, क्योंकि सारी सब्जियाँ हमें इस तरह से खड़े खड़े ही और थोड़े से क्रंचीनेस इसमें रहे इस तरह से रखने हैं। लो फ्लेम कर दीजिएगा तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे, तो आपकी ये रेसिपी बहुत अच्छी नहीं बनेगी। तो हाई फ्लेम पर ही आप करते रहिए। इसके बाद एक छोटी कटोरी इसमें हम एक टमाटर को काट कर बारीक बारीक डाल देंगे। बस इस तरह से टमाटर को भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड्स, इससे पहले भी बचे हुए चावल की बहुत ही अच्छी अच्छी recipes मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आप बहुत ही अच्छे अच्छे उसमें स्नैक्स, बचे हुए चावल से इडली और बहुत ही ऐसे ऐसे स्नैक्स बना सकते हैं जो आप चाय के साथ मज़े से खा सकते हैं। तो ज़रूर हमारे चैनल पे भी एक बार जाइएगा और लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी, आप उसे जाकर देख सकते हैं। बस इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे, थोड़ी सी धनिया पाउडर और क्रश करके हम इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा जीरा पाउडर।
इन सारे मसालों को बस एक बार हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें अब थोड़े से और मसालों का यूज़ करेंगे, क्योंकि आप चाहें तो बिना हल्दी का भी आप इसे बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और लाल मिर्च। लाल मिर्च आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम या अधिक रख सकते हैं, क्योंकि इसमें ऑलरेडी हमने हरी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है। आधा चम्मच गरम मसाला भी इसमें डालेंगे। इसके बाद आप इसे अच्छी तरह से सारी सब्जियों में मिक्स कर लीजिए मसालों को, ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाते हैं और अगर आपके बच्चे बहुत सारे वेजिटेबल्स खाने से कतराते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के बच्चों को दे सकते हैं। बस इसके बाद जब हमारे सारे मसाले सब्जियाँ भुन जाएंगी, हम अपने चावल को इसमें डाल देंगे। इसी बहाने आपके बच्चे चावल के साथ साथ सब्जियाँ भी बहुत सारी खा लेंगे। थोड़ी सी इस पर धनिया की पत्ती डाल दीजिए और बस अब कुछ नहीं करना है। लास्ट में सारे मसालों में चावल को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो है ना बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार ये रेसिपी, और कितनी क्विक बनकर रेडी भी हो गई और इसी बहाने आपके चावल का यूज़ भी बहुत ही अच्छा हो गया। तो बस इस तरह से आप इसे ज़रूरी नहीं है कि बचे हुए चावल से ही बनाएं, आप फ्रेश चावल से भी इसे बना सकते हैं। इस तरह के वेजिटेबल fried rice आप जब चाहें फ्रेश चावल से भी बनाइए और सभी को खिलाइए। तो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार है। और फ्रेंड्स, इससे पहले भी कई बार मैं वीडियो में बोल चुकी हूँ, आप बहुत अधिक किसी भी चीज़ को बासी करके नहीं खाइए, क्योंकि वो हमारे सेहत के लिए अच्छे नहीं हैं। जब वो फ्रेश हो तभी उसका यूज़ कर लीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर लीजिए और सबके साथ शेयर भी करिएगा। अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करूँ आपके मोबाइल पे उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे।